हे गाइज, तो रिसेंटली Xiaomi ने काफ़ी सारे स्मार्टफोन्स के लिए MIUI 14 का जो इंडिया स्टेबल अपडेट्स है वो रोल आउट करना स्टार्ट कर चुका है। लेकिन अगर आपके पास कोई ऐसा स्मार्टफोन है जिसमें आपने देखा कि एक टाइम के लिए अपडेट आया, फिर अगर आपने सोचा कि कुछ देर बाद अपडेट करते हैं, एंड जब भी आप नेक्स्ट टाइम अपडेट करने के लिए गए वहाँ पे आपने देखा कि नो updates available शो किया, तो ये प्रॉब्लम क्यों होता है एंड इसका सॉल्यूशन क्या है, इस वीडियो के अंदर हम इसी के बारे में बात करेंगे। तो अपडेट आके चला क्यों गया, ये चीज़ें आप लोगों को समझने से पहले आपको ये जानना जरूरी है कि Xiaomi का अपडेट पॉलिसी कैसा है, Xiaomi किस तरीके से लोगों को अपडेट्स प्रोवाइड करते हैं। तो डिफरेंट डिफरेंट ब्रांड का जो अपडेट्स पॉलिसी है वो डिफरेंट डिफरेंट होता है। अगर मैं यहाँ पे एप्पल की बात करूँ या फिर सैमसंग की बात करूँ, इनका अपडेट कैसा है कि जब भी कोई नया अपडेट रिलीज होता है एक ही साथ सारे यूजर्स को देखने को मिल जाता है। तो Xiaomi का अपडेट पॉलिसी क्या है, जब भी कोई नया अपडेट पुश करता है सबसे पहले तो वो बीटा यूजर्स के लिए आता है, बीटा स्टेबल नाम से वो अपडेट पुश किया जाता है। अगर यहाँ पे Xiaomi देखता है कि नहीं कोई रोम के अंदर प्रॉब्लम नहीं है, तो फिर वो धीरे धीरे करके कुछ कुछ रैंडम यूजर्स को भेजना स्टार्ट करता है। लाइक like, अगर Xiaomi का आज का टारगेट है कि हम इस अपडेट को इन डिवाइसेस के लिए 100 लोगों को अपडेट भेजेंगे, तो ऐसा नहीं कि अगर आपके पास से अपडेट आया तो हमेशा ही आपके पास रहेगा, नहीं। Xiaomi का टारगेट है, जैसे कि मैंने आप लोगों को बताया एग्जाम्पल के लिए 100 लोगों के पास इस अपडेट को भेजना है, तो अगर आपके पास एक टाइम लिमिट होगा, मान लीजिए एग्जाम्पल के लिए आधा घंटा, आधा घंटे के अंदर अंदर अगर अपने अपडेट में नहीं लगाए अपने फ़ोन को, तो फिर किसी वो दूसरे बंदे के पास चला जाएगा। हाँ, ये एग्जैक्टली आप मान के चल सकते हो, जब भी हम अमेज़न से कोई भी डील के अंदर प्रोडक्ट बाय करते हैं, 15 मिनट का टाइम होता है ना कि 15 मिनट के अंदर अगर आप इसे नहीं चेकआउट करोगे, इस प्रोडक्ट को नहीं बाय करोगे, तो देन वो सामने वाले पर्सन के पास चला जाएगा जिन्होंने भी विश लिस्ट करके रखा है। तो एग्जैक्टली आप इस चीज़ को ऐसे मान सकते हो। एंड फिर इसके बाद अगर Xiaomi को लगा कि हाँ इस अपडेट के अंदर कोई बग्स नहीं है, कोई मेजर प्रॉब्लम नहीं है, तो फिर वो सारे यूजर्स के लिए अपडेट को पुश कर देता है। लेकिन यहाँ पे आपको एक बात समझना जरूरी है, अगर आपके पास ये अपडेट आके चला गया तो आपको ऐसा नहीं सोचना है कि अपडेट इसके बाद आपको नहीं मिलेगा, नहीं, कुछ दिन आपको फिर वेट करना होगा, उसके बाद ही आपको ये अपडेट फिर से दोबारा से मिल जाएगा। नाउ सॉल्यूशन के बारे में बात करते हैं कि अगर आपके पास अपडेट आके चला गया एंड अगर आपको अपडेट करना है तो आप फिर किस तरह से कर सकते हो। सबसे पहला सॉल्यूशन तो आपको कुछ दिन तक वेट करना होगा एंड जो भी मैं भी आपको यही रिकमेंड करूंगा कि आप वेट करो कुछ दिन, आपको फिर से वो अपडेट देखने को मिल जाएगा। एंड सेकंड चीज़, आपके पास जो भी स्मार्टफोन है उस ब्रांड का जो आपको अपडेट आया था उस अपडेट का फाइल को आप लोग को डाउनलोड करना है एंड देन आप लोग को मैनुअली अपने फ़ोन को अपडेट कर लेना है।
ओके, सो नाउ मैनुअली आप अपने फ़ोन को अपडेट किस तरह से कर सकते हो, तो सिंपली जो भी MIUI का वर्जन है आपके फ़ोन में, तो इसके ऊपर आप लोगों को पाँच से छः बार टैप करना है। Then additional updates features are on, इस तरीके का एक पॉपअप आएगा। इसके बाद जब भी आप यहाँ पे थ्री डॉट्स के ऊपर टैप करोगे, आपके सामने एक नया ऑप्शन आपको देखने को मिलेगा, चूज़ अपडेट पैकेज करके। इसके ऊपर आप लोगों को सिंपली टैप करना है।
जो रोम आपने डाउनलोड किया है उसे सिंपली आप लोगों को सेट करना है, देन ओके प्रेस करना है। एंड इससे पहले आपका जो इंटरनेट कनेक्शन है उसे आप ऑन कर लेना। एंड इसके बाद क्या होगा कि कुछ देर के लिए ये वेरीफाई होगा एंड इसके बाद ऑटोमेटिकली आपका जो अपडेट का प्रोसेस है वो स्टार्ट हो जाएगा। अगर आप लोगों को इसके बारे में और डिटेल में जानना है कि मैनुअली आप अपने फ़ोन को कैसे अपडेट कर सकते हो, इसके रिगार्डिंग मैंने वीडियो बना रखा हूँ जिसका लिंक ऊपर आप लोग को आई बटन में एंड इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में कमेंट सेक्शन में भी आपको मिल जाएगा।
तो आई होप आपके सारे डाउट्स क्लियर हो गया होगा। तो इसी बात पे वीडियो को लाइक एंड शेयर करना मत भूलना। ऐसे ही और इंटरेस्टिंग वीडियोस आगे देखने के लिए आई डिजिटल टच को भी सब्सक्राइब कर लेना। एंड अगर आपके मन में और कोई डाउट्स है, क्वेरीज है तो नीचे मुझे आप कमेंट करके पूछ सकते हो। आप लोगों का शुक्रिया इस वीडियो को देखने के लिए। Thank you.